नमस्कार, आप सभी का और एक बार हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। पिछली वीडियो में हम भावार्थ पढ़े थे। आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए प्रश्न का उत्तर लेकर के आया हूँ, जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं और आप आसानी से पढ़कर समझ सकते हैं। तो चलिए ध्यान से आप लोग सुनने का प्रयास कीजिएगा। पहला प्रश्न है, कृष्ण को सुलाने के लिए माता यशोदा क्या क्या करती है? कृष्ण बहुत नटखट थे, इसीलिए माँ यशोदा सुलाने के लिए बहुत प्रयास करती है। कृष्ण को झूले में झुलाती है, उन्हें प्यार से हिलाती है, पुचकारती है, लोरियाँ भी सुनाती है और निंद्रियाँ रानी को बुलाती है और कहती है, तू जल्दी आ, मेरे कान्हा को सुला, तुझे कान्हा बुला रहा है। क्योंकि कृष्ण बहुत ही नटखट है, वो जल्दी नहीं सोते हैं। फिर दूसरा प्रश्न, जो माता यशोदा के लिए सुलभ है वो मुनि ऋषि और देवताओं के लिए दुर्लभ क्यों है? सुलभ यानी जो चीज़ आसानी से मिल जाता है और दुर्लभ यानी कि जो आसानी से हमें प्राप्त नहीं होता। तो माता यशोदा के लिए यह सुख अत्यंत सुलभ है। कौन सा सुख? बाल नटखटपन का, बाल लीला का सुख, जो माता यशोदा ने अपनी आँखों से देखा, क्योंकि यह दृश्य माता यशोदा आँखों से देखती है और उसे अनुभव करती है हृदय से। माता यशोदा इस दृश्य में मग्न हो जाती है, इस वात्सल्य रूपी रस में, इस प्रेम में मग्न हो जाती है, आनंदित हो जाती है, खुशी हो जाती है, जो मुनि ऋषि और देवताओं के लिए दुर्लभ है, यानी जो कि इस दृश्य को नहीं देख पाते हैं, क्योंकि वे अमर होकर भी इस दृश्य को मूर्त रूप से नहीं देख सकते हैं। मूर्त रूप यानी आँखों से इस दृश्य को, बाल लीला के वर्णन को मुनि और ऋषि नहीं देख सकते हैं। इसीलिए ये सुख माता यशोदा के लिए सुलभ है। माता यशोदा को आसानी से ये सुख मिल रहा है, लेकिन ऋषि मुनि और देवताओं के लिए ये सुख दुर्लभ है। वे अमर होकर भी इस सुख को अपनी आँख से नहीं देख सकते हैं। तीसरा प्रश्न, माता यशोदा ग्वालिनों को गाली क्यों देती है? माता यशोदा जितने भी ग्वाल बाल थे सभी को वो गुस्से से गाली देती है। क्यों? क्योंकि वो कृष्ण से बहुत ज़्यादा प्रेम करती है। क्योंकि सभी ग्वाल बाल कृष्ण को परेशान करते हैं, उन्हें घेर लेते हैं, कृष्ण के पाँव में दर्द होने लगता है। मैया यशोदा कृष्ण से बहुत प्रेम करती है, इसीलिए कृष्ण को अगर कोई भी परेशान करता है तो माँ यशोदा उन्हें गुस्से से गाली देने लगती है कि मेरे कान्हा को तुम सभी क्यों परेशान करते हो। यही सोचकर माता यशोदा जितने भी ग्वाल बाल ग्वाली ने सभी को गुस्से से गाली देने लगती है।
कृष्ण माता यशोदा से क्या शिकायत करते हैं? अब देखिए, अब कृष्ण जी माँ यशोदा से शिकायत करते हैं, क्योंकि कृष्ण जी बहुत झगड़ालू भी थे, नटखट भी थे। इसी तरह से वो बार बार शिकायत लेकर आया करते थे और माँ यशोदा उनकी शिकायत पर विश्वास भी कर लेते थे। कृष्ण माता यशोदा से ग्वाल बाल के बारे में शिकायत करते हैं और कहते हैं कि मैं और गाय चराने नहीं जाऊंगा, क्योंकि सभी ग्वाल बाल मुझे घेर लेते हैं, मुझे दौड़ाते हैं, मेरे पाँव में दर्द होने लगता है, इसलिए मैं और गाय चराने नहीं जाऊंगा। फिर कृष्ण जी कहते हैं कि अगर मेरी बात पे आपको विश्वास नहीं लग रहा है तो बलदेव भैया से पूछ लीजिए, उन्हें कसम खिलवा के पूछ लीजिए। जब ये बात जब ये बात वो कहते हैं तो माँ यशोदा को उनके ऊपर विश्वास हो जाता है कि सच में मेरे कान्हा को सभी ने बहुत परेशान किया होगा, तभी तो आज मेरे सामने शिकायत कर रहा है। तो माँ यशोदा पतिया भी जाती है। इतना सुंदर प्रेम कृष्ण और यशोदा के बीच में एक वात्सल्य रूपी प्रेम का दर्शन हो रहा है, जो कि हमारे सूरदास जन्म से अंधे होकर भी इस वात्सल्य रूपी प्रेम का बहुत ही मार्मिक, हृदय स्पर्शी, स्पष्ट रूप से वर्णन करने का प्रयास किए हैं, जो आज तक किसी कवि ने नहीं कर पाए हैं। बहुत सुंदर वर्णन हुआ है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, इसी तरह के वीडियो आप सभी के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद।